हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel smart study 101 पर और मैं हूँ दिव्या वर्मा। दोस्तों, आज हम लोग पढ़ेंगे जॉन फ्लैक्समैन के बारे में। और दोस्तों, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आती है, आपके लिए हेल्पफुल रहती है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और इसी प्रकार की अन्य वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। दोस्तों, हम आपकी सहायता करने के लिए Telegram चैनल पर भी उपलब्ध हैं, तो आप चाहें तो हमें वहां भी ज्वाइन कर सकते हैं और Telegram चैनल की लिंक मैं इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगी। तो चलिए फिर पढ़ना स्टार्ट करते हैं। जॉन फ्लैक्समैन यह नवशास्त्रीयतावाद का प्रमुख मूर्तिकार था। जॉन फ्लैक्समैन ये मूर्तिकार हैं और इससे पहले जो हम लोगों ने पढ़े थे दाविद और आंग्र, ये दोनों कलाकार थे और अपने समय में यूरोप भर में प्रसिद्ध था। इसका जन्म 1755 ईस्वी को इंग्लैंड में हुआ था। इसका जन्म इंग्लैंड में हुआ था, ध्यान रखिएगा। 1767 में उसने प्रथम प्रदर्शनी लगाई। इसकी प्रथम प्रदर्शनी यानी पहली प्रदर्शनी कब हुई थी? 1767 में। अपने आरंभिक जीवन में वह जॉर्ज रोमानी का मित्र बन गया। 1770 में उसने रॉयल अकादमी की शिक्षा संस्था में प्रवेश लिया। लगभग उसी समय उसकी विलियम ब्लैक से भेंट हुई, जो गोथिक कला का पक्षधर था। 1775 में उसने इटरस्कन पात्र निर्माता हेतु नवशास्त्रीय डिजाइन बनाना आरंभ किया, जिसकी सहायता से वह 1787 ईस्वी में इटली गया और वहाँ 1794 तक रहा। वहाँ उसे अनेक प्रकार की कलाकृतियाँ देखने का अवसर मिला। वह बरोक शैली को पसंद नहीं करता था। जॉन फ्लैक्समैन बरोक शैली का विरोधी था। देखिए, नवशास्त्रीयतावाद बरोक और रोकोको शैलियों के विरुद्ध ही शुरू हुआ था, तो ये बरोक शैली का विरोधी था, इसे पसंद नहीं करता था। इटली से लौटकर उसने स्मारकों में अपना पूरा समय लगाया, जिनमें से दो रोम में ही बनाए थे। पहला 1795 में वेस्टमिनिस्टर एबी का मेंसफील्ड तथा दूसरा चिचेस्टर कैथेड्रल का कोलिंस स्मारक। तो ये दो स्मारक इसने रोम में बनाए थे। इटली से ही उसने पुस्तक चित्रण करना आरंभ किया, जिससे उसे बहुत प्रसिद्धि मिली और उसकी शैली की और उसकी शैली का नई पीढ़ियों पर प्रभाव पड़ा। इसकी शैली का जो आगे की नई पीढ़ियां थी उन पर प्रभाव पड़ा। पुस्तक चित्रण प्रायः नवशास्त्रीय सादगी के साथ विशुद्ध रेखात्मक हैं। इसके पुस्तक चित्रण कैसे हैं? रेखात्मक हैं और नवशास्त्रीय सादगी से परिपूर्ण हैं, जिससे रिलीफ शिल्प के लिए बनाए गए स्केचों का आभास मिलता है, जिनमें ओडिसी, इलियड, एकिलस, हेसाइड, दांते तथा मिल्टन पर आधारित कथानकों का विस्तृत अंकन है।
इसने जो स्केच बनाए हैं उसमें इसने क्या दिखाया है, ओडिसी, इलियड, एकिलस और हेसाइड और दांते तथा मिल्टन पर आधारित कथानकों को। 1800 में वह रॉयल एकेडमिशियन तथा 1810 में मूर्त शिल्प का प्रोफेसर बना। उसके लेक्चर्स उसकी मृत्यु के उपरांत अठारह सौ उनतीस ईस्वी में उसकी सर्वतोभद्र मूर्तियों में Fury of Athamas, S Michael overcoming Satan तथा पेस्टोरल अपोलो प्रसिद्ध हैं, विशेष प्रसिद्ध हैं। ये इसकी मूर्तियां हैं। पहली मूर्ति है फ्यूरी ऑफ एथमस, फिर अगली है एस माइकल ओवरकमिंग सैटन और पेस्टोरल अपोलो। अनेक संग्रहालयों में उसके रेखा चित्र तथा मूर्तियों के मॉडल संग्रहित हैं। इंग्लिश चर्चों तथा कैथेड्रल में भी उसकी अनेक कलाकृतियां हैं। फ्लैक्समैन की प्रमुख मूर्तियां, पहली है Fury of Athamas, Michael overcoming Satan और पेस्टोरल अपोलो। तो ये हो गया फ्लैक्समैन के बारे में, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। जो nav sastriytavaad है उसके बारे में आप लोग पढ़ लीजिएगा और उसका जो प्रमुख कलाकार है दाविद, ज़्यादातर क्वेश्चन वहीं से बनेंगे। बाकी के कलाकार जो आंग्र हैं, आंग्र भी इम्पोर्टेंट था और ये फ्लैक्समैन ये भी उतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस यहीं तक। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और इसी प्रकार की अन्य वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।